सीएम हाउस का घेराओ करने एक फरवरी से कोशम नारा रायगर से 450 किलोमेटर पैदल चलकर लोगों के साथ अभिकरता उभोगता संके अधिकारी भी रायपूर पहुचे लेकिन उन सभी को पुलिस प्रशासन ने विधान सभा के पास बलोदा बजार जाने वाले मार्क पर रोक लिया लोगों में सरकार के खिलाब काफी नाराजगी दिखी क्योंकि 450 किलोमेटर की लंबी पैदल यात्रा कर वह अपनी समस्याओं को लेकर आज CM हाउस का घिराओ करने आए लोगों ने आगे बताया कि अपनी मांगो का ग्यापन CM हाउस में सौपना पाने का उन्हें अपसोस है उन्होंने कहा घोशना पत्र में जो सरकार ने वादा किया था वह आज की आखड़ों में कहीं भी नजन नहीं आ रहा है इस तरह लोगों की उम्मीदों में खराना उतनने की इस्थिती में कुछ चंद लाइने सरकार पर फिट बैठती है तेरी फाइलों में गाउं का मौसम गुलाबी है मगर या आकड़े जूटे या दावे किता भी है विधान सबाय सिद्बलदबजार रोड पर घिराओ करने जा रहे निवेशकों उभोकता अभीकरता संके अधिकारियों को प्रशाशन के आला अधिकारियों ने मौके पर पहुँच कर समझाने का प्रयास किया लेकिन सीम हाउस का घिराओ करने आये लोग नहीं माने और लोगों ने आगे और उग्र आंदोलन करने की जानकारी दी साथ ही लोगों में सरकार के खिलाब बड़ा आकरोश देखने को मिला फिलहाल अधिकारियों की तमाम कोशिशों के बावजूद वहाँ लोगों का धरना प्रदेशन अभी भी जारी है इसके खत्म होने के आसार अभी नजर नहीं आ रहे